नमस्कार, सोशल संवाद में स्वागत है। बिहार के अभी सियासत में काफ़ी हलचल है। क्या बिहार में नीतीश कुमार की सरकार अगले बहत्तर घंटे के अंदर चली जाएगी? सवाल ये भी है कि क्या अगले बहत्तर घंटे में फिर से नीतीश कुमार बीजेपी से अलग हो जाएंगे? क्या अगले बहत्तर घंटे में फिर से तेजस्वी यादव जो है बिहार के मुख्यमंत्री बन जाएंगे? ये तमाम सवाल इसलिए हो रहे हैं कि जिस तरीके से बिहार में राजनीति में घटनाक्रम बदल रहा है, उससे ये तमाम अटकलें लगाई जा रही है। इसलिए कि आपने देखा कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपने विधायकों को बहत्तर घंटे का अल्टीमेटम दिया है और उन्होंने कहा है कि पटना छोड़कर बहत्तर घंटे के अंदर किसी को पटना से बाहर नहीं जाना है। आपने इससे पहले देखा था कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने सभी विधायकों को पटना बुलवा लिया था। इसके साथ साथ उनके जितने वरीय पदाधिकारी थे, विधायक थे, सभी लोगों को पटना में उन्होंने बुला लिया था। तभी से अटकलें तेज हो गई थी। इसके साथ ही जो कैबिनेट के मंगलवार की बैठक होने वाली थी, प्रस्तावित बैठक थी, उसको भी स्थगित कर दिया गया है। और इससे सारी जो है कहीं ना कहीं ये संभावनाएं बन रही है कि क्या नीतीश कुमार जो है फिर से वो बीजेपी से अलग होकर और महागठबंधन बनाएंगे, या फिर क्या लालू परिवार के साथ जिस तरीके से आपने पिछले एक से दो महीने में आपने देखा जो नज़दीकियां बढ़ी हैं, क्या उस वजह से माना जा रहा है कि वो बीजेपी से अलग होकर फिर से जो है लालू यादव के साथ, आरजेडी के साथ वो सरकार बनाने जा रहे हैं। और इस बार हो सकता है, जिस पर कई ट्वीट से पता चलता है कि क्या तेजस्वी यादव इस बार सीएम बनेंगे। ये तमाम सारे आकलन लगाए जा रहे हैं, इसलिए कि बहत्तर घंटे काफ़ी जो है महत्वपूर्ण होने वाला है। दूसरी तरफ खबर ये भी है कि जो आरसीपी सिंह हैं वो राज्यसभा जाना चाहते हैं और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार इस बार उन्हें राज्यसभा भेजने वाले नहीं हैं। ऐसी हालात में आरसीपी सिंह जो है कहीं ना कहीं जदयू को तोड़ने के लिए वो बीजेपी के सहयोग से तोड़ने की पूरी कोशिश करेंगे और कहीं ना कहीं इस बात को नीतीश कुमार पूरी तरीके से वो जानते हैं और इसीलिए अपनी सारे विधायकों को जो है पटना छोड़कर नहीं जाने के जो है एक तरीके से अल्टीमेटम दिया है। और पार्टी के अंदर खाने कहीं दस्तखत भी कराया जा रहा है कि कौन-कौन पार्टी के साथ है। जो वैसे समर्थक जो आरसीपी की सिंह के साथ हैं उनको भी पहचानने की कोशिश की जा रही है। तमाम सारे आकलन ये हो रहा है। तो इसमें ये बातें आने वाले बहत्तर घंटे बिहार के राजनीति के लिए, सियासत के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहने वाला है। और वहाँ पर अगले बहत्तर घंटा में हो सकता है कि सत्ता परिवर्तन हो जाए, पार्टियां जो है अलग-अलग हो जाएं, महागठबंधन जो है फिर से एक महागठबंधन तैयार हो जाए। तो ये आने वाला बहत्तर घंटे काफ़ी इम्पोर्टेंट और महत्वपूर्ण है। तो जो भी अपडेट होगा आपको बताते रहेंगे। तब तक के लिए आप सोशल संवाद के साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।